किसान को पिछले कुछ दिनों से जिसका डर था, आज उनके साथ वही हुआ। मौसम विभाग की चेतावनी के बाद आज Faridabad में अचानक हुई बरसात से मंडी में पहुंचा हुआ किसान का अनाज पानी में भीग गया। किसानों का आरोप है कि वह एक दिन पहले मंडी में अपना अनाज लेकर आए थे, मगर उनके अनाज की तोल नहीं की गई और आज जब आसमान में बादल गरजे तो उन्होंने आढ़तियों से अपने अनाज को ढकने के लिए बारदाना मांगा तो उन्हें नहीं दिया गया, जिस पर आसमान से बरसी बारिश ने उनके पूरे अनाज पर पानी फेर दिया। ऊपर से आढ़तियों ने भीगे हुए अनाज को खरीदने से भी मना कर दिया। ऐसे में किसानों की चिंताएं बढ़ गई हैं। पूरे साल मेहनत करने के बाद किसान आज अपने भीगते हुए अनाज को लेकर मंडी में खड़ा हुआ है और सरकार से मांग कर रहा है कि उन्हें या तो मुआवजा दिया जाए या उनका अनाज खरीदा जाए।
नाच लाए जी हम एक हाई बाजी पूरा 800 मन को। अरे 2 दिन हो गए हमें ना तो नाच यू सबड़ो भीज गो ना हमें कोई पल्ल दियो ढकने को, कुछ भी ना दियो। बिल्कुल ही बेकार है जी। किसान की हालत यार टाइम बहुत ज़्यादा ख़राब है। सरकार हमारी मदद करनी चाहिए, बिल्कुल ही मदद न कर रहे हैं हमारी। मांगो जी कुछ भी ना दे रहे, बढ़ गए आड़ती भीतर बढ़ गए। नहीं कह रहा जी हम पर ना कोई व्यवस्था।
जी अनाज लाए थे हम, आज का नहीं है हमारा अनाज, हम लाए थे कल सुबह से पड़े हैं यहाँ पर। आड़तियों के पास हम हर बार आते हैं, हर बार तो मतलब कुछ व्यवस्था हो जाती है, इस बार ना उन्होंने पल्लट दिया है ना कुछ। उनसे कह रहे कि हमें कोई पल्लट दे तो उनसे कह रहा कि अपनी व्यवस्था खुद करो। और पूरा अनाज जो है बिल्कुल भीग चुका है, बहुत परेशानी में हम इस टाइम। ये सरकार से ये अपील करना चाहेंगे कि हमें कम से कम जो हमारा अनाज भीजा है उसका कुछ तो मुआवजा दे, अन्यथा आड़ती तो ले ही नहीं रहे हैं।
वहीं अनाज मंडी मार्केट कमेटी के सेक्रेटरी Rishi Kumar से बात की गई तो उन्होंने बताया कि बारिश अचानक से आई थी, इसके चलते वे सारे अनाज की ढेरियों को समय से नहीं ढक पाए। इस वजह से कुछ अनाज जरूर भीग गया है, मगर किसान को चिंता करने की जरूरत नहीं है, उनका भीगा हुआ अनाज भी सरकार खरीदेगी।
ऐसा है जी, पूरा अनाज भीग गया, बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है। सारा अनाज अभी तक ज़्यादातर जो है सुरक्षित है। कुछ ऐसी डेरियाँ थी जो एकदम अचानक बारिश के कारण भाग दौड़ में नहीं ढकी जा सकी, मैक्सिमम डेरियाँ हमने ढकवा दी थी, खुद जाके ढकवाई है। और जो ट्रैक्टर खड़े थे वो भी हमने कवर शेड के अंदर घुसा दिए थे, फोटो भी है मेरे पास उनके। और जो भीगा है उसमें भी ये है जी, भरे हुए कट्टे थे, बारदाना भीगा है, अंदर से सेफ है, बारिश धूप लगेगी बारदाना सूख जाएगा, सब कुछ ठीक है। और जो कुछ 4-5 डेरियाँ ऐसी हैं जो बिना ढके रह गई थी, उसमें भी मैं देख के आया हूँ अभी, ऊपर का थोड़ा सा कोई आधा इंच के करीब तक तो भीगी हैं, अंदर से बिल्कुल सुरक्षित हैं। ऊपर के अनाज को आड़ती सुखा लेंगे और दोबारा से भी पैक होने की स्थिति में है वो, ऐसा अनाज खराब नहीं हुआ है। और दूसरी बात यह कि इसमें किसान का नुकसान बिल्कुल नहीं होना दिया जाएगा, क्योंकि ये जब आड़ती के पास डेयरी आ जाती है तो उसकी जिम्मेवारी होती है उसको सुरक्षित रखना।